हेलो बच्चों, welcome to this video. तो बच्चों आज हम एक ऐसा टॉपिक पढ़ेंगे जिसकी मदद से हम अपनी कैलकुलेशंस को बिल्कुल कम समय में एक्यूरेटली कर पाएंगे और इसकी मदद से Simple harmonic motion की कैलकुलेशंस हम विद इन 15 टू 20 सेकंड्स ऐसे चुटकियों में खत्म कर लेंगे। आपको भारी भारी इक्वेशन सॉल्व करने की जरूरत नहीं होगी। सर आप किस इक्वेशन की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं इक्वेशन ऑफ SHM, जिसे मैं यहां लिख लेता हूं x is equals to a sine of omega t plus phi. शायद ही आपको पता हो। अच्छा, अगर मैं वेलोसिटी लिखूं तो क्या लिखा जाता है वो मालूम होगा आपको, a omega cos omega t plus phi. और इसी प्रकार से अगर मैं एक्सेलरेशन लिखूं तो ये लिखा जाता है minus a omega square sine omega t plus phi, है ना। तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपने इतना Simple harmonic motion पढ़ लिया है कि ये इक्वेशंस आपको पता है और इसके आगे की चीज आज हम सीखने वाले हैं और उसकी मदद से ये सारी जो इक्वेशंस हैं बहुत आसान हो जाएंगे। सर आसान होने का मतलब क्या है? तो पहले मुझे समझना पड़ेगा इन इक्वेशंस में दिक्कत क्या है। देखिए जरा कि मैं अगर आपको क्वेश्चन में ओमेगा की वैल्यू दे दूं, अगर मैं आपकी फाई की वैल्यू दे दूं, टाइम टी की वैल्यू दे दूं, ए दे दूं, तो क्या आप एक्स निकाल पाएंगे? सर बिल्कुल निकाल पाएंगे, बस यहां पर वैल्यू पुट कर दो। इसी प्रकार से यहां पर मैंने ओमेगा टी, फाई और ए और ओमेगा को पुट कर दिया, तो क्या वेलोसिटी की वैल्यू निकाल पाऊंगा? बिल्कुल निकाल पाऊंगा। सिमिलरली हम यहां पर इन वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करके एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। लेकिन आपने अगर गौर किया हो तो ये जो भी कैलकुलेशंस हैं वो किसमें हैं? साइन, कॉस और साइन, यानी कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज में है, जिसमें कि सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। एग्जामिनेशन के प्रेशर में हो सकता है कि आप उन कैलकुलेशंस को गड़बड़ में गलत कर दें, सिली मिस्टेक्स कर दें। और इन सिली मिस्टेक्स को बचने का तरीका है हमारे पास में आज का टॉपिक, वो है Phasor diagram. Sir phasor diagram मैं यहां लिख लेता हूं, this is topic for today, phasor diagram. Phasor diagram. Sir phasor diagram होता क्या है? एक्चुअली Phasor diagram आपका एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का डायग्राम होता है। सर हम तो Simple harmonic motion पढ़ रहे हैं, हम यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्यों पढ़ें? क्योंकि इन दोनों के बीच में एक संबंध है और उस संबंध की मदद से हमारा SHM का एनालिसिस काफी आसान हो जाएगा। तो सर आप अगर Phasor diagram बनाएंगे तो क्या बनाएंगे? यहां बनाया जाएगा सर्कल, और अगर सर्कल बनाया जाएगा तो इसका मतलब उसकी एक रेडियस भी होगी। तो मैंने अज्यूम कर लिया कि बाबा उसकी जो रेडियस है रेडियस मैंने मान लिया कुछ ए मान लिया, मैंने मान लिया जो सर्कल मैं यहां ड्रॉ करने वाला हूं उसकी रेडियस मैंने ए मान लिया। अभी नोट करने की टेंशन ना लें, सभी बच्चों का ध्यान अभी बोर्ड पर होना चाहिए, कोई भी अभी पेन से नोट डाउन नहीं करेगा, सारा का सारा ध्यान अपना यहां होना चाहिए। तो ये मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर दिया, सर्कल की रेडियस कितना है, ए है। अच्छा, Phasor डायग्राम के बारे में मैंने ये बताया था कि हम बात करेंगे इसमें uniform circular motion. Sir circular motion तो मुझे दिख रहा है, सर यूनिफॉर्म शब्द का मतलब, इसका मतलब होता है जो पार्टिकल यहां गोल घूमने वाला है उसका ओमेगा यानी कि एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है या वेरिएबल, कांस्टेंट है। इसका मतलब पार्टिकल जो यहां गोल गोल घूमी घूमी करेगा उसकी ओमेगा कांस्टेंट रहेगी। तो मैं यहां लिख लेता हूं angular velocity is equals to omega. मैंने मान लिया ये एंगुलर वेलोसिटी है, यूनिफॉर्म था या नहीं था? यूनिफॉर्म था। इसका मतलब ये कांस्टेंट होगा या वेरिएबल होगा? ये कांस्टेंट पाया जाएगा। तो कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, ठीक है, चलो ठीक है। सर यहां पर गोल चक्कर बन गया है, पार्टिकल गोल घूमने वाला है, पार्टिकल गोल घूमने वाला है, इसका मतलब यहां पर इस प्रकार से कोई पार्टिकल को हम घुमाएंगे। सर पार्टिकल को एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं या क्लॉकवाइज घुमाएं? देखो यार, अभी जो हम कन्वेंशन यूज करने वाले हैं, हम ऑलवेज एंड ऑलवेज इसे एंटी क्लॉकवाइज रखेंगे, इसे हमेशा एंटी क्लॉकवाइज रखेंगे और उस प्रकार से अपना पूरा एनालिसिस डेवलपमेंट हो जाएगा। चलो ठीक है, तो मैंने रेफरेंस के लिए क्या कर लिया, यहां पर एक लाइन ड्रॉ कर ली है और यहां पर एक इस प्रकार से ये लाइन ड्रॉ कर ली, ये रहा सेंटर। ठीक है, मैंने देखा कि पार्टिकल यहां गोल गोल घूम रहा है, तो t इक्वल्स टू जीरो पर जब हमने ऑब्जर्व करना शुरू किया, यानी कि जब ऑब्जर्व करना शुरू किया उसको मैंने t इक्वल्स टू जीरो बोल दिया, मैंने पाया पार्टिकल मान लीजिए यहां पर है, पार्टिकल कहां पर है, यहां पर है, मैंने इसको सेंटर से ज्वाइन कर दिया, मान लेते हैं ये एंगल है फाई, मान लिया जाए ये एंगल है फाई, पार्टिकल रुकेगा कि घूम रहा है? घूम रहा है। कैसे पता लगा? अरे भैया यहां दे रखा था ना। तो पार्टिकल अगर घूमा तो किस डायरेक्शन में घूमा? एंटी क्लॉकवाइज में घूमा। मैंने देखा पार्टिकल यहां पर देखा गया तो ये t इक्वल्स टू जीरो था, तो समय बढ़ता गया तो यहां पर कभी ना कभी वो आगे पहुंचेगा। तो मैं अगर t इक्वल्स टू टी कह देता हूं, यानी कोई जनरल समय t कह देता हूं, तो पार्टिकल कहां पहुंच चुका है बताओ? पार्टिकल यहां पहुंच चुका है। शुरुआत में कहां था? यहां था। टी समय पर कहां पहुंचा? यहां पहुंचा। क्या इसने कोई एंगल कवर किया? बिल्कुल किया। क्या उस एंगल की वैल्यू निकाल सकते हैं? मैंने यहां पर मान लेते हैं उसको थीटा लिख दिया। जरा बच्चों बताओ यार, ये थीटा जो है क्या हम लिख सकते हैं कितना होगा?
क्या मैंने सवाल में ओमेगा आपको दिया है? बिल्कुल दिया है। क्या वो कांस्टेंट है या वेरिएबल? कांस्टेंट है। इसका मतलब मैं अगर थीटा लिखूंगा तो क्या मैं constant angular velocity into time लिख सकता हूं क्या? अरे सर बिल्कुल लिख सकते हो, क्योंकि हमारे पास एंगुलर वेलोसिटी इज कांस्टेंट। इसी वजह से जिस प्रकार से speed, uh, distance is equal to speed into time, speed constant होती है, तो उसी प्रकार से angular displacement is equals to, uh, omega into time. तो यहां से थीटा की वैल्यू मेरे पास आ गई है ओमेगा इंटू टी। ओमेगा क्या था? ये वाला ओमेगा, टी मतलब यहां से यहां जाने का समय। चलो बहुत ही बढ़िया, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। चलो बढ़ते हैं आगे। तो अभी देखो पार्टिकल अगर ऐसे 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 गोल गोल घूमा, पार्टिकल अगर ऐसे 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 गोल गोल घूमा, तो मैं यहां क्या करता हूं कि इस प्रकार से ये मैंने कर दिया है लाइट, इस प्रकार से लाइट आने लगी, लाइट आने लगी। और मैं यहां पर थोड़ा सा मिटाने वाला हूं, I assume कि आपने ये नोट कर लिया है। तो यहां मैंने एक क्या कर दिया, <clears throat> ये बना दिया है एक स्क्रीन मान लीजिए या एक दीवार मान लीजिए, है ना, इसको या दीवार लिख सकते हैं। ये मैंने कह दिया स्क्रीन है या दीवार, ठीक है। जरा सोचना, पार्टिकल घूम रहा है कि नहीं घूम रहा? बिल्कुल घूम रहा है। पार्टिकल ऐसे ऐसे घूम रहा है सर, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है। लाइट आई कि नहीं आई? बिल्कुल आई सर। सर अगर लाइट आई तो पार्टिकल यहां था, तो क्या इस स्क्रीन पर पार्टिकल की शैडो बनेगी? बिल्कुल बनेगी। अरे यार मेरी भी देख लो ना, ये शैडो बन रही है। तो उसी तरह से मेरे पास ये पार्टिकल था और लाइट अगर इधर से आई तो इस दीवार पर शैडो बनेगी, इस स्क्रीन पर शैडो बनेगी, बिल्कुल सही, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो अगर शैडो बन रही है तो जरा शैडो के मोशन के बारे में सोचते हैं। पार्टिकल कैसे घूमा? ऐसे घूम रहा है, है ना। और इसकी शैडो अगर बननी है तो पार्टिकल अगर ऊपर गया तो शैडो ऊपर जाएगी, पार्टिकल नीचे आया तो शैडो नीचे आएगी, पार्टिकल और नीचे आया तो शैडो और नीचे आएगी, और पार्टिकल ऊपर गया तो शैडो ऊपर जाएगी। क्या शैडो गोल गोल चक्कर काट रही होगी क्या? क्या शैडो का सर्कुलर मोशन हो रहा है क्या? अरे नहीं भाई, शैडो तो कहां पर है? दीवार पर है। दीवार मतलब क्या है? दीवार में पार्टिकल या शैडो वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ही जा सकती है। क्या ये सर्कुलर मोशन कर रही है यहां पर? नहीं। अरे सर्कुलर मोशन करने के लिए कम से कम गोल चक्कर तो दिखना चाहिए। शैडो कहां जाएगी? पार्टिकल नीचे, शैडो नीचे, पार्टिकल ऊपर, शैडो ऊपर। तो इस प्रकार से शैडो का मूवमेंट इस दीवार पर ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है।
चलिए ठीक है सर, अगर मैं बात करता हूं कि मुझे, मैंने ये रेफरेंस के पॉइंट को मैंने लिख दिया है x इक्वल्स टू 0 और मुझे अब आगे कैलकुलेशंस करनी है तो मुझे डायरेक्शन का कन्वेंशन लेना पड़ेगा। तो मैंने अपनी सहूलियत से, अपनी सुविधा से, अपनी कन्वीनियंस से मैंने कह दिया कि ऊपर वाले डायरेक्शन को मैंने पॉजिटिव कह दिया और नीचे वाली डायरेक्शन को नेगेटिव कह दिया। ऊपर वाले डायरेक्शन को पॉजिटिव कह दिया, नीचे वाले डायरेक्शन को नेगेटिव कह दिया। जरा देखिएगा, पार्टिकल अगर यहां है तो उसकी शैडो कहां होगी? यहां होगी। और अगर पार्टिकल यहां है, लाइट इधर से आई तो इसकी शैडो यहां बनने वाली है, शैडो यहां बनने वाली है। सवाल मेरा आपसे यह है, जरा सोचिएगा कि क्या मैं अपनी ये दूरी बता सकता हूं? ये x इक्वल्स टू 0 था जो कि सेंट्रल लाइन से जुड़ा हुआ था, और मैं जानना चाहता हूं पार्टिकल अगर ऐसे गोल गोल घूम के यहां पहुंचा तो इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद में ये जो दूरी है वो कितनी लिखी जाएगी। जरा सोचिए, ट्रिग्नोमेट्री की मदद से या आप ट्रायंगल की मदद से सोच सकते हैं कि यहां पर ये दूरी क्या होगी। क्या आपको ये दूरी पता है, इस सेंटर से यहां पॉइंट की दूरी? इसको क्या मैं ए लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, क्योंकि हमने लिखा था कि बाबा सर्कुलर मोशन की जो रेडियस है वो है ए। आगे बात करते हैं, अगर मैं इस दूरी की बात करूं तो क्या ये दूरी और ये दूरी बराबर होंगी? बिल्कुल बराबर होंगी सर। शैडो की जो दूरी है, इतनी जो लंबाई है, वही लंबाई यहां पर होगी। बिल्कुल सर। अगर मैं बात करूं तो ये जो ट्रायंगल बना, ध्यान दीजिएगा, this point, this point and this point, इन तीनों के बीच बनने वाला ट्रायंगल क्या राइट एंगल ट्रायंगल है? अरे हाँ सर, बिल्कुल है। तो मैं यहां पर राइट एंगल ट्रायंगल है तो आई कैन से दैट कि बाबा ये वाली लंबाई और ये वाली लंबाई बराबर है, और इसके बारे में मैं कमेंट कर सकता हूं कि इसकी दूरी लिखी जाएगी ए, ए का ये वाला कंपोनेंट, यानी कि रेडियस का ये वाला कंपोनेंट, नॉट दिस कंपोनेंट, हमें ये चाहिए। तो ये साइन, साइन ऑफ एंगल होगा या कॉस ऑफ एंगल होगा? ये होगा साइन ऑफ एंगल। तो इसका मतलब A sine of theta plus phi. इस चीज को थोड़ा सा मैं यहां लिख लेता हूं। तो हमारे पास में इस दूरी को मैंने अगर x की मदद से रिप्रेजेंट किया तो x is equals to A sine of theta plus phi, sine of theta plus phi. तो यहां से a sine, अभी थोड़ी देर पहले हमने थीटा की वैल्यू निकाल ली थी, थीटा कितना आ गया था, यहां पुट कर दें तो वो आ गया था ओमेगा टी प्लस फाई। तो मेरे पास x की वैल्यू आ चुकी है, कितनी आ चुकी है, इतनी आ चुकी है। x is equals to A sine of omega t plus phi. मेरा सवाल ये है यार, ये कुछ देखी देखी लग रही है क्या? बिल्कुल सही, ये हमने कहां देखा था? हमने देखा था Simple harmonic motion में पार्टिकल का मोशन। अरे भाई ये क्या देखा था अपन ने? यहां तो अपन ने क्या देखा था कि शैडो का मूवमेंट। हमने क्या देखा था? शैडो का मूवमेंट। शैडो ऊपर गई, शैडो नीचे गई, तो उसका मूवमेंट क्या होगा, और वो अगर हमने निकाला तो वो इतना आ गया। इसका मतलब यहां पर ये जो शैडो का मूवमेंट है किस इक्वेशन से मैच किया? Simple harmonic motion की। इसका मतलब मैं यहां से कह सकता हूं कि ये शैडो का जो मूवमेंट हुआ वो कौन सा मोशन होगा? Simple harmonic motion. देखो पूरी बात को फिर से रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। हमने बनाया था uniform circular motion. Uniform circular motion का हम संबंध जानना चाह रहे थे कि हमारे पास जो, अ, Simple harmonic motion है इन दोनों में क्या संबंध बनेगा, क्या रिलेशनशिप बनेगा। और इस बात को समझने के लिए यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में जब पार्टिकल को घुमाया तो उस पार्टिकल की शैडो दीवार पर ली गई और मैंने पाया कि उस शैडो की जो पोजीशन है वो इक्वेशन ऑफ SHM से मैच कर रही है। इसका मतलब जरा सोचिएगा कि पार्टिकल ऊपर गया तो शैडो ऊपर जाएगी, पार्टिकल नीचे गया तो शैडो नीचे जाएगी, और यहां से इक्वेशन ऑफ SHM आ जाएगा। सर आपने तो कहा था कैलकुलेशंस आसान हो जाएंगे, लेकिन यहां तो उसी इक्वेशन पर आ गए जहां से शुरू किया था, मतलब कोई फायदा तो हुआ नहीं। देखो अब फायदा क्या होने वाला है। ये बताइए, ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है या नहीं है? बिल्कुल है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है तो इसका मतलब यहां पर ओमेगा कांस्टेंट है या नहीं है? बिल्कुल है। एक चक्कर काटने में पार्टिकल ने कितना एंगल कवर किया? एक चक्कर के लिए 2 पाई एंगल। तो एक चक्कर का जो टाइम होगा, टाइम पीरियड जिसको मैं कह सकता हूं, टाइम पीरियड जिसको मैं कह सकता हूं, टोटल एंगल घूमा है 2 पाई डिवाइड बाय घूमने की एंगुलर स्पीड यानी कि वो ओमेगा। तो टाइम पीरियड मेरे पास आ चुका है 2 पाई बाय ओमेगा। तो मैं देखता हूं कि जब पार्टिकल यहां से कभी घूम के यहां पर भी पहुंचा होगा, क्या आप बता सकते हैं कितना एंगल घूमा है? 90 डिग्री या पाई बाय 2 रेडियन। सर अगर ये 90 डिग्री घूमा है तो इस टाइम पीरियड को अगर मैं टी लिखता हूं, क्या आप बता सकते हैं यहां से यहां जाने में पार्टिकल को लगने वाला समय कितना होगा? वो होगा टी बाय फोर। कैसे पता सर? क्योंकि यार मुझे पता है पूरा गोल चक्कर काटने में टाइम लगता है टी, तो मुझे मालूम है कि भैया ये जो यहां से यहां तक का चक्कर है, यहां से यहां तक चक्कर है, वो पूरे गोल चक्कर का कितना है? 1/4। तो टाइम भी कितना लगेगा? 1/4 लगने वाला है। इसका मतलब जब पार्टिकल यहां से यहां पहुंचा तो टाइम लगा है 1/4। तो मुझे बताओ पार्टिकल की शैडो, जब पार्टिकल यहां था तो शैडो कहां थी? यहां थी।
और पार्टिकल यहां था तो शैडो कहां थी, यहां थी। तो मैं कह सकता हूं कि यहां पर, यहां से यहां तक जब पार्टिकल गया, उसकी शैडो गई, तो बताओ उसको टाइम कितना लगा, वो लगा टी बाय फोर। ठीक है सर, इसमें फायदा क्या हुआ? आगे देखो, पार्टिकल जब यहां से यहां घूमा तो यहां से यहां घूमने में कितना एंगल फिर घूमा, 90 डिग्री। और जरा मुझे बताइए कि भाई यहां से जब पार्टिकल नीचे आया तो शैडो कहां आ गई, नीचे आ गई, तो कहां आ जाएगी, यहां आ जाएगी। मैं आपसे पूछता हूं, बताइए कि भाई यहां पर कितना टाइम लगेगा, तो आप कह सकते हैं सर जितना टाइम पार्टिकल को नीचे आने में लगेगा उतना ही टाइम हमारे पास में शैडो को यहां से यहां तक आने में लगेगा। पार्टिकल को यहां से नीचे आने में लगा है टी बाय फोर, तो हमारी शैडो को यहां से नीचे आने में कितना लगेगा, टी बाय फोर लगने वाला है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ओमेगा कांस्टेंट है, जिसकी मदद से हमारे पास जो टाइम की कैलकुलेशंस हैं बहुत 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 आसान हो जाएंगी, क्योंकि जब भी हमें टाइम निकालना होगा एंगल घुमा हुआ डिवाइडेड बाय ओमेगा कर देंगे, अपनी कैलकुलेशन बहुत चकाचक आसान हो जाएंगी। और जरा सोचिएगा, मान लो पार्टिकल 90 डिग्री नहीं घुमा, मान लो पार्टिकल यहां से यहां घुमा, ठीक है, मैंने कह दिया ये जो एंगल है वो है पाई बाय सिक्स। तो क्या आप बता सकते हैं कि बाबा यहां पर जो शैडो चली होगी, यहां पर जो शैडो चली होगी वो कहां से कहां चली होगी, यहां से यहां तक, यानी कि ये नीचे आई होगी। मैं अगर SHM में आपसे पूछता हूं बताओ टाइम कितना लगा, तो भाई बैंड बज जाएगी आपको कैलकुलेशन निकालने में। क्यों? क्योंकि यहां पर ये जो इक्वेशन है वो ट्रिग्नोमेट्री में है और टाइम निकालना है तो अपने पास साइन इनवर्स वगैरह सब कुछ बनेगा। और इसी वजह से, इसी वजह से अगर मैं पार्टिकल को यहां से यहां घुमा दूं और मुझे एंगल पता लग चुका है तो भैया ओरली कर सकते हैं कितना टाइम लगा, pi by six divided by omega, खत्म सवाल। तो इसका मतलब समझ में आ चुका है कि हाँ कुछ ना कुछ फायदा जरूर होगा हमारे पास में Phasor डायग्राम को सीखने से। और हाँ, एक और बात कि जैसे जैसे आप और प्रैक्टिस करेंगे आपकी अंडरस्टैंडिंग की डेप्थ बढ़ेगी और आप अलग-अलग तरीके से कैसे फेजर का इस्तेमाल कर सकते हैं खुद इमेजिन कर पाएंगे। तो अभी बिल्कुल शुरुआत है, तो अभी आपको हल्का सा आइडिया लग गया कि कहां फायदा होने वाला है। सर हमने तो ये एक्स निकाला, एक्स मतलब पोजीशन निकाली, किसकी, हमारे फेजर्स की मदद से, SHM की। क्या हम फेजर की मदद से वेलोसिटी और एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल निकाल सकते हैं क्या? एक्सेलरेशन ऑफ शैडो निकाल सकते हैं क्या? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं इस डायग्राम को क्लियर कर देता हूं, है ना, जो अननेसेसरी चीजें हैं उसको मैं हटा रहा हूं। हम्म, बाकी ठीक।
ठीक, अब देखो पार्टिकल गोल घूम रहा था, पार्टिकल गोल घूम रहा था जिसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा थी। क्या आप बता सकते हैं कि इसकी जो वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी, वो कितनी होगी? सर हमने पढ़ा था सर्कुलर मोशन में कितना था, velocity tangential is equal to omega into radius. तो यहां पर ये वाला पार्टिकल, यहां पर ये वाला पार्टिकल इस तरीके से ओमेगा इंटू ए से घूम रहा होगा, इस तरीके से ओमेगा इंटू ए से घूम रहा होगा। ये मैंने यहां पर एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ कर दी। ये अगर एंगल थीटा था, ये एंगल अगर फाई था, तो क्या आप बता सकते हैं भाई ये वाला जो एंगल है वो कितना होगा? सर ये अल्टरनेट एंगल नहीं हो गए तो ये थीटा प्लस फाई हो जाएगा ना, तो इसका मतलब ये वाला जो एंगल है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 90 माइनस थीटा प्लस फाई। क्यों? क्योंकि यार मुझे पता है कि रेडियस और टेंजेंट के बीच का जो एंगल है वो टोटल होता है 90। तो अगर ये एंगल पता लग गया तो this angle would be 90 minus ये वाला एंगल। ठीक है सर, अगर मैंने यहां पर ऐसे ये लाइन ड्रॉ कर दी तो इसका मतलब दिस एंगल ये कितना लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा टोटल ये वाला लाइन और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन के बीच का एंगल है 90, this angle is 90 minus this, तो इसका मतलब ये आ जाएगा थीटा प्लस फाई। ठीक है सर, एंगल वगैरह निकाल दिए। अब जरा देखो पार्टिकल चल रहा है, पार्टिकल की वेलोसिटी के दो कंपोनेंट हम कर सकते हैं, एक कंपोनेंट इधर होगा और दूसरा कंपोनेंट इस डायरेक्शन में पाया जाएगा। क्या इस कंपोनेंट के बारे में बता पाएंगे? जिस लाइन के साथ एंगल बनता है उसके साथ में कॉस लिया जाता है, तो ये बन जाएगा omega A cos of theta plus phi. Sir ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाली वेलोसिटी कितनी होगी, ये वेलोसिटी बनेगी, इसको मैं यहां लिख लेता हूं omega A sine of theta plus phi. Sir अगर मैंने यहां पर ये वेलोसिटीज लिख ली हैं, अगर मैंने यहां पर ये वेलोसिटीज लिख ली हैं, तो अब इसका यूज क्या है, जरा इसके बारे में सोचते हैं। पार्टिकल गोल गोल घूमा, पार्टिकल गोल गोल घूमा, पार्टिकल की दो वेलोसिटी मेरे पास आ चुकी है, एक तो ये वर्टिकल में ऊपर वाली, एक हॉरिजॉन्टल में लेफ्ट वाली। अब मैं देखता हूं कि भाई अगर शैडो आई है ना, दो वेलोसिटी हैं, एक ही वेलोसिटी को देख रहे हैं अभी, बाद में दूसरी को देख लेंगे और दोनों का कंबाइंड देख लेंगे। मैं कहता हूं इमेजिन कीजिए कि पार्टिकल को मैंने ऐसे चलाया, लाइट इधर से आ रही थी, लाइट ऐसे आ रही थी, तो मैं कहता हूं कि यार दीवार पर शैडो क्या मूव करेगी, क्या दीवार पर शैडो मूव करेगी? पार्टिकल कैसे गया था? पार्टिकल ऐसा गया था। पार्टिकल कैसा मूव कर रहा है? पार्टिकल की वेलोसिटी सर हॉरिजॉन्टल में लेफ्ट थी, तो क्या इसकी वजह से दीवार पर शैडो मूव करेगी? क्या आप खुद सोचो।
नहीं मूव करेगी। इसका मतलब शैडो के मूवमेंट में इस वेलोसिटी का कोई सहयोग, कोई सहायता, कोई हेल्प है क्या? नहीं है। इसका मतलब इस वेलोसिटी का यहां पर कोई प्रभाव, कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। सर फिर क्या होगा, जरा इसके बारे में देखते हैं। अगर पार्टिकल सिर्फ इमेजिन कीजिए ऊपर चल रहा होता, सिर्फ और सिर्फ ऊपर चल रहा होता, तो क्या शैडो ऊपर जाती? बिल्कुल जाती। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि भैया जिस वेलोसिटी से पार्टिकल ऊपर गया उसी वेलोसिटी से हमारी शैडो भी ऊपर गई है। इसका मतलब हमारे पास में बन चुका है कि वेलोसिटी ऑफ शैडो अगर लिखा जाए तो वो इस टुकड़े के बराबर होगा। तो यहां पर यह आ चुका है ओमेगा ए और साथ में कितना है ये cos theta plus phi, cos theta plus phi. और इसकी वैल्यू थीटा की अगर मैं लिखता हूं तो वेलोसिटी मेरे पास आ चुका है omega A cos of theta की value omega t plus phi. तो इस प्रकार से हम वेलोसिटी निकालने में सक्सेसफुल हो चुके हैं। देखिएगा ये वेलोसिटी का रिलेशनशिप बिल्कुल उसी प्रकार से मैच कर रहा है किसके साथ में, Simple harmonic motion के साथ में। याद करो शुरुआत में मैंने लिखी थी तीन इक्वेशन, एक्स वाली, वी वाली और ए वाली। एक्स आ गया, वी आ गया, अब बचा कौन, ए। जरा आप बताइए कि हम अब एक्सेलरेशन के लिए कैसे करें। तो एक्सेलरेशन के लिए वापस आते हैं कहां, सर्कुलर मोशन में। वापस आते हैं कहां, सर्कुलर मोशन में। सर्कुलर मोशन में थोड़ा सा मैं फिर से क्लियर कर लेता हूं कि बाबा यहां पर ये पार्टिकल घूम रहा है, घूम रहा है तो यहां पर पार्टिकल का कौन सा मोशन था, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। तो इसका मतलब कोई अल्फा होगा, अल्फा मतलब एंगुलर एक्सेलरेशन। सर नहीं होगा, ओमेगा कांस्टेंट है तो अल्फा कहां से आएगा। इसका मतलब क्या कोई टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है इस पार्टिकल का? सर नहीं है। क्या इसका सेंट्रीपिटल या रेडियल एक्सेलरेशन है? बिल्कुल है सर, सर्कुलर मोशन में घुमा तो बिल्कुल होता है उसका। क्या आप बता सकते हैं उसकी वैल्यू क्या होगी? सर मुझे पता है वो वैल्यू होती है ओमेगा स्क्वायर इंटू आर। तो ओमेगा तो दे ही रखा है, रेडियस की वैल्यू कितनी है बताओ, वो है ए है। तो इसका मतलब यहां पर एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर इंटू रेडियस की जगह कैपिटल ए। इसका मतलब यहां पर इसका एक्सेलरेशन, इसका एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में होगा, टुवर्ड्स द सेंटर होगा, और वो हो चुका है उसका amount omega square A. Sir अगर मैंने वेलोसिटी के जैसे कंपोनेंट किए थे, क्या इस बार भी एक्सेलरेशन के भी वैसे ही कंपोनेंट करेंगे? बिल्कुल सही समझे हैं आप। तो मैं देखता हूं कि भाई यहां पर एक्सेलरेशन का जो इस तरफ इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो क्या हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर ए, और ये एंगल कितना था, थीटा प्लस फाइव, तो cos of theta plus phi.
सर अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करूं तो इस वाले एक्सेलरेशन को क्या लिखा जाएगा? ये लिखा जाएगा omega square A sine of theta plus phi. तो मैं देख सकता हूं जो नेट एक्सेलरेशन था इसके दो टुकड़े कर दिए, एक नीचे की तरफ एक हॉरिजॉन्टल की तरफ। जरा बताइए हॉरिजॉन्टल का शैडो पर कोई प्रभाव पड़ेगा, कोई इफेक्ट पड़ेगा? No sir. Sir horizontal movement की वजह से शैडो में कोई मूवमेंट होगा क्या ऊपर नीचे? नहीं सर। इसका मतलब इस एक्सेलरेशन का कुछ कंट्रीब्यूशन होगा क्या शैडो के मूवमेंट में? नहीं सर। तो सर फिर कौन से वाले एक्सेलरेशन का कंट्रीब्यूशन होगा? और वो होने वाला है omega square A sine omega sine theta plus phi. क्यों? क्योंकि पार्टिकल जो है वो यहां पर ये वाला एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है और इसका शैडो ऊपर नीचे ही मूव कर रही है। इसका मतलब एक्सेलरेशन ऑफ शैडो अगर मैं लिखूं तो मेरे पास में बन चुका है, वो आ चुका है omega square A sine omega sine sine theta plus phi, और थीटा की जगह मैं ओमेगा टी प्लस फाई लिख सकता हूं। जरा आप बात बताइए कि इसको x इक्वल्स टू जीरो लिया था, ऊपर वाला direction positive negative? Sir positive है। सर नीचे वाला direction positive negative? Sir negative है। मुझे बताओ ये वाला एक्सेलरेशन किस डायरेक्शन में है, ऊपर या नीचे? सर नीचे है। तो सर पॉजिटिव है या नेगेटिव है? सर ये नेगेटिव है। नेगेटिव है, इसका मतलब यहां पर एक्सेलरेशन जो है उसको मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस के साथ में करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि भैया ये ऊपर वाले डायरेक्शन में नहीं है, नीचे वाले डायरेक्शन में पाया गया है। तो देखो यार चमत्कार हो गया। क्या चमत्कार हुआ? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की एनालिसिस की मदद से हम SHM की इक्वेशंस तक पहुंच चुके हैं और इसकी वजह से अपना यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जिसमें कि ओमेगा कांस्टेंट होता है, कैलकुलेशंस आसान कर देता है और उसकी मदद से हम इक्वेशन SHM तक पहुंच चुके हैं। तो देखिएगा इस प्रकार से आ, मेरे पास रिलेशनशिप आ चुका है कैसे सर्कुलर मोशन से SHM तक पहुंचना है। लेकिन अभी अगर सवाल होगा तो सवाल में आपको क्या करना पड़ेगा, सवाल से सर्कुलर मोशन तक पहुंचना पड़ेगा और फिर एनालाइज करना पड़ेगा। तो सर वो कैसे किया जाए, आइए देखते हैं। मेरे पास मैं लेफ्ट हैंड साइड में लिखता हूं SHM और मैं देखना चाहता हूं कि Phasor डायग्राम, तो उसके लिए मैंने क्या कर दिया, उसको मैंने सर्कुलर मोशन की मदद से लिख दिया कि भैया हमारे पास में अगर SHM दे दिया जाए या SHM की इक्वेशन दे दी जाए तो उसकी मदद से सर्कुलर मोशन अगर बनाना है तो क्या-क्या पैरामीटर्स का संबंध होगा। तो SHM में जो एम्पलीट्यूड लिखते हैं सर्कुलर मोशन में वो क्या करेगा, रेडियस का काम करेगा। आप देख सकते हैं रेडियस हमने ए लिखी थी और वही ए इक्वेशन ऑफ SHM में आ चुका था, यानी कि एम्पलीट्यूड ए, तो इस बार वही काम रेडियस का होने वाला है। पार्टिकल गोल गोल घूमा तो उसकी एंगुलर वेलोसिटी जो होगी SHM की एंगुलर फ्रीक्वेंसी से मैच करेगी, यानी कि यहां पर ये एंगुलर फ्रीक्वेंसी SHM वाली हमारे पास सर्कुलर मोशन की क्या होगी, वो होगी angular velocity. Anti clockwise direction में हम लेंगे। सर अभी इस SHM में अगर फाई दे दिया जाए, यानी कि initial phase phi, initial phase जिसको हम फाई लिखते हैं, तो वो फाई क्या था, यहां पर बन जाएगा इनिशियल एंगल काम करेगा। आपको याद होगा कि जब हमने t equals to zero पर पार्टिकल को बनाया तो वो फाई एंगल पर हमने उसको बनाया था, तो यानी कि इनिशियल फेज को हम फाई की तरह यूज करेंगे। यहां पर मैं देखता हूं कि बाबा सर्कुलर मोशन की, सर्कुलर मोशन की जो वेलोसिटी होगी और वो SHM में पार्टिकल की जो वेलोसिटी होगी उसमें क्या संबंध होगा। मैं देखता हूं कि बाबा सर्कुलर मोशन में जो पोजीशन होगा, पोजीशन ऑफ पार्टिकल, और यहां क्या बन जाएगा, this is projection of position, यानी कि एक कंपोनेंट जो दीवार के अलोंग में था, प्रोजेक्शन ले लिया। इसी तरह से velocity of particle, velocity of particle, तो यहां पर क्या आ जाएगा, प्रोजेक्शन ऑफ वेलोसिटी। इसी प्रकार से पोजीशन आ चुका है, वेलोसिटी आ चुका है, बचता कौन है, एक्सेलरेशन। तो यहां पर एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल और उसकी जगह यहां हम लिख पाएंगे क्या हो जाएगा, प्रोजेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन। तो बाबा अभी जब आप, अ, SHM में जब Phasor डायग्राम के सवाल करेंगे, इनफैक्ट जब SHM के सवाल Phasor डायग्राम की मदद से करेंगे, तब आपको और डेप्थ में एनालिसिस हो जाएगा और आप बहुत आसानी से किसी भी क्वेश्चन को कोशिश कर सकते हैं ओरली करने की with the help of Phasor diagram. तो बच्चा आज इस लेक्चर में अपन इतना ही रखते हैं। किसी को कोई भी समस्या है तो जरूर मुझसे बात कर सकते हैं, अपन उसको इंटरैक्ट करके खत्म कर देंगे। तो बेस्ट ऑफ लक।